मेरा बहुत सीधा सा सवाल है, बिना कॉमन मिनिमम प्रोग्राम के 400 पार की बात करने वाली बीजेपी एनडीए जो जीत का एक आंकड़ा सेट कर चुकी है, आज तक अगर आपने कभी सुना हो अलायंस ने कह दिया कि हम इतनी सीटें जीतेंगे, एक, एक नंबर दिया हो, बीजेपी के लिए दिया, एनडीए के लिए दिया कि इतने पर सिमट जाएंगे, लेकिन अपने लिए आज तक एक भी नंबर नहीं दिया। बिना कॉमन मिनिमम प्रोग्राम कैसे वो 400 पार के नारे का चैलेंज एक्सेप्ट करते हुए जनता के बीच कहां स्टैंड आउट होता हुआ अलायंस आपको नजर आता है 24 के चुनाव में?
नहीं देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि जब चुनाव आते हैं तो जो सत्ता पक्ष की जिम्मेवारी ये होती है कि वो अपना रिपोर्ट कार्ड लेके जाए और अपने रिपोर्ट कार्ड में बताए कि हमने जो वादे पिछले मैनिफेस्टो में करे थे क्या वो पूरे करें, क्या आपने किसानों की आय दुगनी करी, क्या आपने पंद्रह पंद्रह लाख रुपए अकाउंट में आ गए, क्या जो आपने रोजगार की बात करी थी कि हर हर साल दो करोड़ रोजगार देंगे, वो दस करोड़ रोजगार कहाँ गए?
हम्म। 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 हम्म।
अब आपने जो वादा करा किसानों से, किसानों की साढ़े सात सौ किसानों की मौत से आपके हाथ रंगे हुए हैं, आपके खिलाड़ियों के साथ जो अन्याय करा हुआ है उसके साथ आपके हाथ रंगे हुए हैं कि खिलाड़ी जो देश का नाम पूरे संसार के अंदर ऊंचा करते हैं उनकी एफ आई आर दर्ज करने के लिए उनको सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है, आपको जवानों को जवाब देना पड़ेगा।
हम्म।
जिन देखिए आपने सारी सरकारी नौकरियां खत्म कर दी, चलो कोई बात नहीं, जो आर्मी है आर्मी की आपने चार साल की जॉब कर दी, आपके जगह जगह पेपर लीक हो जाते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप आप देखिए, आप ना किसानों की बात करते हैं, ना जवानों की बात करते हैं, ना खिलाड़ियों की बात करते हैं।
नहीं तो वो तो कह रहे हैं ना कि अग्निवीर खत्म करेंगे, अग्निवीर योजना खत्म करने का वायदा तो विपक्ष ने किया है ना अपने घोषणा पत्र में सर, किया है ना, तो समस्या का सोल्यूशन है वो तो जो आपका।
नहीं नहीं देखिए मैं आपको देखिए मैं आपको बता देखिए हर स्टेट की मैं मैं थोड़ी सी बात पूरी कर लूं, हर स्टेट की अपनी एक समस्या होती है जो जो उनकी क्षेत्रीय पार्टी ज़्यादा बेहतर समझती हैं, लेकिन जो जो कॉमन इश्यूज हैं पूरे देश के अंदर वो महंगाई है, रोजगार है, स्वास्थ्य है, एजुकेशन है, किसान है।
हाँ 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 बोले बोले हाँ। हम्म। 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 हम्म।
आप चारों पांचों पांचों पॉइंट्स के ऊपर आप फेल हैं। आप कह रहे हैं आप 400 पार जाएंगे, अगर अरे आपके पांच स्टेट के चुनाव होते हैं, आप अपने विधायकों के ऊपर विश्वास नहीं करते, अपने 21 सांसद उतार देते हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
जब सांसदों का चुनाव आता है तो आप कांग्रेस का सांसद ले लेते हैं, आम आदमी का सांसद ले लेते हैं, दूसरी तीसरी पार्टी का सांसद ले लेते हैं और अपने सारे सांसदों की टिकट काट देते हैं, क्योंकि वो अपना रिपोर्ट कार्ड लेके जनता के पास जाने के लायक नहीं रहे हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
आप आपने अपने आप ये बात प्रूव कर दी है कि जो हमारे, आप दिल्ली की बात ले लीजिए, दिल्ली के अंदर छह सांसद और मजबूत नेता, चाहे प्रवेश वर्मा हो, मीनाक्षी लेखी हो, डॉक्टर हर्षवर्धन हो, हंसराज हंस हो, बिधूड़ी साहब हो, आपने सबकी
हम्म। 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 लेकिन वो छोड़कर, लेकिन वो छोड़कर मैथिल साहब दूसरी पार्टी में चले गए क्या टिकट कटने के बाद?
अरे सबकी फाइलें आपने नीचे रखी हुई हैं।
क्योंकि अरे सर, आपके पास उन फाइलों की कॉपी है क्या सेठी साहब?
आपके आपका इनकम टैक्स, आपकी सीबीआई, आपकी ED, आप विपक्ष को तो डराते डराते हैं।
आपके पास उन फाइलों की कॉपी है क्या सेठी साहब?
मैं आपको बताता हूं, साइलेंट नहीं, साइलेंट विद्रोह है।
फाइलों की कॉपी है क्या आपके पास? वो जो नीचे दबी हुई, वो जो नीचे दबी हुई फाइलें हैं उनकी कॉपी वॉपी है क्या आपके पास? है तो सर दिखाइएगा जरा, हम भी तो देखें कौन सी फाइलें हैं, क्या लिखा है।
अरे आप देखिए, आप दबी आवाज के अंदर दबी आवाज के अंदर इन
कांग्रेस से छोड़कर जाते नेता मैथिल साहब कहते हैं कि चुनावों के समय बड़ी आम बात है, कांग्रेस कहती है, क्योंकि उनको टिकट नहीं दिया, उनको उनके हिसाब की पोजीशन नहीं दी तो छोड़कर चले गए, क्योंकि चुनावी मौसम है, बहुत कॉमन बात है। बीजेपी अगर अपने लोगों का टिकट काट देती है तो वो छोड़कर चले जाते हैं क्या? लेकिन
मैं वही बता रहा हूं ना, आपने विपक्ष की जो, ने, जो
मैथिल साहब को इसका जवाब दे, मैथिल साहब को इसका जवाब दें लेकिन मैथिल साहब, ये तो चलिए कहने की और बहस मुबाहिसों में ये सब बातें निकलती रहती हैं, लेकिन लेकिन बात यहाँ हो रही है कि महंगाई बड़ा मुद्दा, बेरोजगारी बड़ा मुद्दा, इसके अलावा भ्रष्टाचार बड़ा मुद्दा। भ्रष्टाचार पीएमएलए कानून, उसको खत्म करने की बात करते हैं अपने अपने घोषणा पत्र में विपक्ष कहते हैं कि हम इस कानून को ही खत्म कर देंगे। ये वो है जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के संगीन आरोप लगे हैं, जिन पर कई लोगों पर आज की तारीख में भ्रष्टाचार को लेकर बड़ी कार्रवाई हो रही है। वो कहते हैं कि जी कानून इतना मजबूत कर दिया है कि सारे के सारे विपक्षी नेताओं को उठा के जेल में डाल दिया। कॉमन मिनिमम प्रोग्राम तो होता, जाति से हटकर प्रमुख मुद्दों की बात होती, जनता जिनसे दो चार हो रही है, कुछ तो ऐसा कन्विंसिंग होता कि है, आपको लगता है?
धन्यवाद। पहले तो आपको और पूरे देश को भारत माता की जय, वंदे मातरम। और <clears throat> मैं ये कहना चाहता हूँ, अभी जो आपने कहा पीएमएलए कानून ईडी का, तो मोदी सरकार की सोच है भ्रष्टाचार को खत्म करना है, भ्रष्टाचार हटाओ। और आज जो विपक्ष का कॉमन मिनिमम प्रोग्राम है वो ये है, भ्रष्टाचारी बचाओ।
हम्म
आप देखिए, अभी आपने ही खुद कहा ना कि ये कह रहे हैं कि हम पीएमएलए कानून को खत्म करेंगे, उसमें एक क्लॉज और है कि ये एजेंसियों के अधिकारों को कम करेंगे, एक क्लॉज है कि हम बुलडोजर कार्रवाई को बंद करेंगे। अब देखिए पूर्णिमा जी, भ्रष्टाचार के खिलाफ कार्रवाई होगी, उसको रोकने का अर्थ क्या हुआ? भ्रष्टाचारी का समर्थन।
हम्म
आप बुलडोजर कार्रवाई को रुकवाने की बात कर रहे हैं, इसका मतलब आप अपराधी के साथ हैं। तो रुकिए, आपके बीच में नहीं बोला, गलत बोलिए आप, आपके बीच में बोला मैं नहीं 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 सेठी साहब, आपके बीच में बोला कौन भद्रता नहीं नहीं, मैं आपके, मैं फिर आपके बीच में कूदूंगा, आपको बोलने नहीं दूंगा मैं।
नहीं, बुलडोजर कार्रवाई लीगल है, लीगल है। नहीं मैं सर सर दो सेकंड की बात कर, लीगल है, लीगल है। मैं सिर्फ दो सेकंड की बात नहीं नहीं, मैं सिर्फ दो सेकंड, आप बोलिए बोलिए बोलिए।
नहीं नहीं, मैं आपको बोलने नहीं दूंगा मैं। नहीं, मैं आपको बोलने नहीं दूंगा, मैं चेतावनी दे रहा हूं आपको, मैं आपको चेतावनी दे रहा हूं, फिर बोलने नहीं दूंगा, फिर आप बोलिएगा मत।
मैंने सिर्फ सिर्फ दो सेकंड की, अरे मैंने आपके
मैंने आपको क्या बोला, मुझे बोलने नहीं दीजिए पहले।
ठीक है मैथिल साहब बात पूरी करें प्लीज।
देखिए, भ्रष्टाचार का साथ देने वाले आज खड़े होकर खुलकर कह रहे हैं कि हम तो जो एजेंसियां चोरों को पकड़ रही हैं, नोटों के बंडल पकड़ रही है, सोने की ईंटें पकड़ रही है, उनके अधिकारों को कम करेंगे। जो बलात्कारी, जो माफिया समाज में घुसकर निर्दोष लोगों की हत्या करते हैं, मां बहनों का बलात्कार करते हैं, उन लोगों के घर पे यदि बुलडोजर चल रहा है तो उसको हम रोकेंगे।
हम्म हम्म
दूसरी चीज, कांग्रेस की प्रवक्ता मेरी बहन बहुत चिल्ला रही थी कि महिलाओं के लिए क्या कर दिया। अरे मेरी बहन, आपने क्या किया महिलाओं के लिए, जरा बताइए। साठ साल तक हमारी माताएं और बहनें खुले में शौच करती रही, आपको याद आई क्या? मैं आपसे पूछता हूं, आपने कभी वह दर्द सहा है कि सूरज उगने से पहले और सूरज ढलने के बाद ही शौच पे जाएगी मेरी बहन, उससे पहले यदि उसको शौच की आवश्यकता है तो वो क्या करेगी? नहीं सोचा था। यह देश के बेटे ने सोचा, नरेंद्र मोदी ने सोचा, एक चाय वाले ने सोचा। दूसरी चीज, आप बेरोजगारी की बात कर रही हैं, देश पांचवी बड़ी अर्थव्यवस्था आज बन गया है और ये हम नहीं कह रहे हैं, ये आईएमएफ कह रहा है और वर्ल्ड बैंक कह रहा है। आप कह रहे हैं गरीबों के लिए क्या किया? आप बोलते थे गरीबी हटाएंगे, गरीबी हटाएंगे, गरीबी नहीं हटी, लेकिन कांग्रेस के टू जी, थ्री जी, जीजा जी, कोल जी, न जाने कितना कुछ हुआ और आप लाखों करोड़ रुपए के मालिक बने। लेकिन ये देश का बेटा नरेंद्र मोदी के शासन में 25 करोड़ भारतवासी गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं। ये मैं नहीं कहता, ये नीति आयोग का डेटा कह रहा है। और एक और डेटा मैं बताना चाहता हूं पूर्णिमा जी, अति गरीबी, अति गरीबी की मतलब जिसके पास कुछ भी नहीं है, आज देश में आईएमएफ की रिपोर्ट है ये 0.7% केवल ये रह गया है।
हम्म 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 ठीक है। हम्म
एक और चीज ये कह रहे हैं कि बेरोजगारी, अरे भैया आप मुझे जरा बताइए 2014 के अंदर कितनी थी प्रति व्यक्ति आय? मात्र बहत्तर हजार रुपए, और आज कितनी है? एक लाख इकहत्तर हजार रुपए। तो ये ऐसे ही आ गई क्या? और आपके राज्य में जब 2014 से 2004 के बीच में डबल डिजिट में आपकी बेरोजगारी दर थी, डबल डिजिट में महंगाई दर थी, लेकिन आप लोग तब याद नहीं करते।
हम्म
और आज जब देश के अंदर make in India, made in India, stand up India, startup India के माध्यम से लगातार रोजगार की लाइन लगी हुई है, तो आप ये चिल्ला रहे हैं।
ठीक है मैथिल साहब, ठीक है मैथिल साहब, ठीक है, ठीक है। तो आप कह रहे हैं कि जो जो तमाम बातें विपक्ष कह रहा है वही शिगुफा है और असल में ग्राउंड पर काम हुआ है जिन मुद्दों को लेकर ये बात कर रहे हैं। सेठी साहब 10 सेकंड में आप जो काउंटर रख रहे थे, फिर उसके बाद मैं जाऊंगी रितु जी के पास।
मैं, मैं ये जनता को गुमराह करने का काम कर रहे हैं, ये हुआ वो हुआ। मुझे सिर्फ एक बात का जवाब दे दें, अगर, अगर गरीबी रेखा से लोग कम हो गए, खत्म हो गए, तो 80 करोड़ लोगों को राशन क्यों दे रहे हो आप?
हम्म हम्म
इसका बहुत अच्छा, बहुत अच्छा प्रश्न इन्होंने पूछा है सेठी साहब ने।
क्यों दे रहे हो आप? अरे भूखमरी है देश के अंदर, भूखमरी है देश के अंदर, भूखमरी है।
नहीं नहीं, मैं इसका उत्तर दूंगा पूर्णिमा जी, मैं उत्तर दूंगा,
क्यों अखिलेश यादव नहीं कह रहे भुखमरी खत्म करेंगे?
आपने देश को कहां लाके खड़ा कर दिया और आप
इसका
नहीं, से,
कह रहे हो आपने
उत्तर दूंगा मैं
सेठी साहब, सेठी साहब, अखिलेश यादव ने नहीं कहा भुखमरी खत्म करने का टारगेट नहीं दिया क्या उन्होंने?
गरीबी रेखा से लोग खत्म कर दिया।
तो भुखमरी खत्म नहीं करनी चाहिए, बताइएगा।
पूर्णिमा जी, इसका उत्तर देना है मुझे।
नहीं नहीं,
नहीं नहीं नहीं,
नहीं, नहीं
अगर आप कह रहे हैं गरीबी
भुखमरी नहीं है,
करनी चाहिए क्या?
रेखा से लोगों को उठाया, यह झूठ
गरीबों को खाना देना है उससे भी
नहीं गरीबी
बोल रहे हैं,
दिक्कत है,
नहीं।
जनता को गुमराह करने का काम कर रहे हैं।
गरीबों को खाना देना है उसमें भी हाय तौबा है, और गरीबी है तो उसमें भी हाय तौबा है सर।
जनता भूखमरी की, भूखमरी की कगार पे है, 80 करोड़ लोगों को आप
पूर्णिमा जी, इसका 20 सेकंड मुझे उत्तर देने दीजिए।
जल्दी से, जल्दी से मैथिल सर, जल्दी से,
राशन दे रहे हो, इससे बड़ा और कोई
देखिए
जल्दी
सबूत नहीं हो सकता।
अभी अभी सेठी साहब ने बहुत अच्छा प्रश्न उठा लिया, इसे कहते हैं सेल्फ गोल।
से जवाब दीजिए। हाँ हाँ, जल्दी,
सेठी साहब पंजाब से आते हैं और पंजाब में सबसे ज्यादा एमएसपी की खरीद होती है।
हाँ।
और पूर्णिमा जी आप पंजाब गई होंगी, आप देश की बड़ी पत्रकार हैं, जो आ, उसके जब एमएसपी के द्वारा खरीदा जाता है, सरकारी जितने भी शेल्टर होम्स हैं वहां पर क्या स्थिति है, किस प्रकार से वहां पर अनाज को सेव किया जाता है, खुले में, खुले के अंदर उस अनाज को इकट्ठा करके रख दिया जाता है और बारिश से उस अनाज को सड़ाकर शराब माफिया को, बियर माफिया को इन्होंने दिया, उसको मोदी सरकार ने खत्म किया।
हाँ। हाँ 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 हाँ। हम्म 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 ठीक है ठीक है। हम्म
नरेंद्र मोदी जी की सोच है, यदि हमारे पास
मोदी सरकार ने किसानों
हम्म हम्म
व्यवस्था नहीं है तो हम क्यों नहीं गरीबों को, क्यों नहीं अपने कंट्रोल रेट पर अनाज को देंगे?
को खत्म करा, किसानों को खत्म करा, साढ़े सात सौ किसानों की हत्या से आपके हाथ रंगे हुए हैं, साढ़े सात सौ किसानों की हत्या से आपके हाथ रंगे हुए हैं, उनके खून से आपके हाथ रंगे हुए हैं।
लेकिन ये लोग सिर्फ चिल्ला रहे हैं। मैं ये पूछता हूं कि आखिर क्या कारण है आप गरीबी गरीबी चिल्लाते हैं? 200 करोड़ डोज देश के अंदर कोरोना की लगी, इनसे पूछिए क्यों गरीबों को लगी?
आपको शर्म आनी चाहिए, आपको देश को बताना पड़ेगा कि किसानों की जो हत्या हुई है वो उससे, वो उसके लिए आप जिम्मेवार हो, देश की सरकार जिम्मेवार है,
क्या सिर्फ सरकारी अस्पताल में मैंने भी डोज ली, इन्होंने भी ली, आपने भी ली। प्रियम
हम्म।
देश की सरकार जिम्मेवार है।
पूर्णिमा जी, क्या हम लोग खरीद नहीं सकते थे क्या?